चीन के साथ व्यापार सोड़ा तभी जब वह अमेरिका के हिट में होगा ट्रम्प विश्वकी ये दो बड़ी अर्थ व्यवस्थाएं आपस में व्यापार युद में उस समय उलज गई थी जब ट्रम्प ने पिछले साल मार्च में चीन से आया थोने वाले इस पात और एल्यूमिनियम पर भारी शुल्क लगा दिया था वॉशिंटन चीन के साथ समझाते को लेकर चल रही बात चीट में रुकावट की खबरों के बीच अमेरिकी राष्ट्रपती डोनल्ड ट्रम्प ने कहा है कि चीन के साथ व्यापार समझाता तब ही संभव है जब उन्हें यह विश्वास होगा कि ऐसा करना अमेरिका के हित में हैं ट्रम्प ने शुक्रवार को वाइट हाउस में समगा दाताओं से बातचीट में हाला कि यह भी कहा कि उन्हें भरोसा है कि चीन के साथ व्यापार समझाता हो जाएगा विश्व की ये दो बड़ी अर्थ व्यवस्थाएं आपस में व्यापार युद में उस समय उलज गई थी जब ट्रम्प ने पिछले साल मार्च में चीन से आया थोने वाले इस पात और एलियूमिनियम पर भारी शुल्क लगा दिया था इससे यह भाई भी सामनी आया कि वैश्विक व्यापार युद में यह कदम चैनगारी की तरहें काम कर सकता है ट्रम्प ने समभा दादाओं से कहा मुझे भरोसा है लेकिन हम अगर अपने देश के लिए बहतर सौधे बाजी नहीं कर पाते तो मैं इसे नहीं करूँगा अगर यह अच्छा सौधा नहीं हुआ तो मैं यह सौधा हरगिज नहीं करूँगा गत महीने ट्रंप ने कहा था कि वह उनके चीनी समकक्षी चिनपिन के फ्लोरिडा में मिलने का कारिक्रिम है जहां वह चीन के साथ व्यापार समझोते को अंतिम रूप दे सकते हैं